नमस्कार, capital TV Uttar Pradesh देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं बबीता। यूपी में विधानसभा चुनाव के तहत दूसरे चरण में 9 जिलों की 55 सीटों पर वोटिंग हो रही है। दूसरे चरण के मतदान के तहत PM Modi ने कानपुर में जनसभा की और समाजवादी पार्टी पर जमकर भी बरसे। इस दौरान PM Modi ने एक बार फिर मुस्लिम महिलाओं से बीजेपी के पक्ष में वोट देने की अपील की। दूसरे चरण की वोटिंग हो रही है और इसी बीच PM Modi कानपुर में जनसभा करने पहुंचे। जनता को संबोधित करते हुए पीएम ने सभी मुस्लिम महिलाओं से बीजेपी के पक्ष में वोट डालने को कहा। PM Modi ने मुस्लिम महिलाओं को तीन तलाक से मुक्ति दिलाने और इससे उनके जीवन में आए बदलाव की याद दिलाते हुए कहा कि चुपचाप कमल के निशान पर वोट करें। एक तरफ जहां देश में Hijab को लेकर बवाल मचा हुआ है, तो वहीं दूसरी ओर PM Modi की ओर से लगातार मुस्लिम महिलाओं को साधने की कोशिशें भी लगातार जारी है। इसको लेकर कई सवाल भी उठ रहे हैं कि क्या Hijab के पर्दे में रहकर मुस्लिम महिलाएं बीजेपी को वोट देकर सपा का समीकरण बिगाड़ सकती हैं। PM Modi ने पहले चरण के रुझान बताते हुए कहा कि यूपी में दूसरे चरण का जो ट्रेंड आया है और पहले चरण की जो वोटिंग हुई है उसने चार बातें तो साफ कर दी हैं। पहला, भाजपा की सरकार यानी कि योगी जी की सरकार फिर आ रही है और पूरे जोरों शोरों से आ रही है। दूसरा, हर जाति के लोग, हर वर्ग के लोग, हर गांव के लोग, हर शहर के लोग बिना बटे, बिना किसी भ्रम में पड़े एकजुट होकर अपने यूपी के तेज विकास के लिए वोट कर रहे हैं। तीसरा, हमारी माताओं, बहनों, बेटियों ने बीजेपी की जीत का झंडा खुद ही उठा लिया है। चौथा, मेरी मुस्लिम बहनें चुपचाप बिना किसी शोर शराबे के मन बनाकर मोदी को आशीर्वाद देने के लिए घरों से निकल रही है। हमारी मुस्लिम महिलाएं, बहनें, बेटियां जानती हैं कि जो सुख दुख में काम आता है वही अपना होता है। PM Modi ने कहा, जब यूपी में अपराधी कंट्रोल में आए तो इसका लाभ मुस्लिम बहन बेटियों को भी मिला। मुझे खुशी है कि स्कूल कॉलेजों में मुस्लिम बेटियों की संख्या बढ़ रही है। मेरा निरंतर प्रयास ये रहा है कि कैसे अपनी मुस्लिम बहन बेटियों का जीवन मैं आसान बना सकूं। आप कल्पना कर सकते हैं, हर पुरुष कल्पना करे, मुस्लिम पुरुष भी कल्पना करे। मायके से अगर औरत खाली हाथ लौटती है तो फटाक से तीन तलाक दे दिया जाए। ससुराल से पत्नी बाइक लेकर आई तो तीन तलाक दे दिया जाए। सोने का चैन लेकर नहीं आई तो तीन तलाक दे दो। घड़ी मोबाइल नहीं आया तो तीन तलाक दे दो। कोई भी छोटी से छोटी बात भी होती है तो उस पर तलाक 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 कहकर मुस्लिम महिलाओं का पूरा जीवन बर्बाद हो जाता था। सिर्फ उस मुस्लिम महिला का ही नहीं, उस बेटी के पिता और माँ का दर्द भी समझिए, जब बेटी वापस चली आए तो मन पर क्या गुजरती होगी। वो हमेशा इस डर में जीते होंगे कि कहीं बेटी का तीन तलाक ना हो जाए। आज देश की हर मुस्लिम बहन बेटी के पास तीन तलाक के खिलाफ कानून की सुरक्षा हमने दी है। एक रिपोर्ट में सामने आया है कि तीन तलाक का कानून बनने के बाद यूपी की हजारों बेटियों का घर तबाह होने से बच गया है। मेरी बेटियां और उसके मायके वाले बच गए हैं। आप खुद देख सकते हैं कि जो भी PM Modi ने कहा वहीं पर उसमें मुस्लिम महिलाओं को ज़्यादा से ज़्यादा साधने की कोशिश की गई। तो चलिए अब समझने की कोशिश करते हैं कि बीजेपी की आखिर रणनीति है क्या। राजनीतिक जानकारों का ये कहना है कि बीजेपी को पिछले तीन चुनावों, चुनावों में महिलाओं के सबसे ज़्यादा वोट मिले हैं। जनधन खाते, प्रधानमंत्री आवास योजना, उज्ज्वला योजना के तहत एलपीजी सिलेंडर, मुफ्त राशन जैसी योजनाओं का लाभ सीधा-सीधा महिलाओं को मिला है, जिन पर घर चलाने की जिम्मेदारी होती है। हिंदुओं की तरह मुस्लिम महिलाओं को भी इन योजनाओं का लाभ मिला है और अब पार्टी को ये उम्मीद है कि कुछ हद तक मुस्लिम महिलाओं के मन में पार्टी के प्रति एक नरम रवैया पैदा हुआ है। तीन तलाक के खिलाफ कानून को लेकर तो बड़ी संख्या में मुखर होकर पढ़ी लिखी मुस्लिम महिलाओं ने बीजेपी को शुक्रिया भी अदा किया था। पार्टी की कोशिश ऐसी ही मुस्लिम महिला मतदाताओं से पार्टी के पक्ष में मतदान कराने की है। असल में इस बार सपा को एक मुस्त मुस्लिम वोट मिलने की बात कही जा रही है। पार्टी मुस्लिम यादव के परंपरागत वोटर्स के अलावा पिछड़ों पर भी दांव खेल रही है। ऐसे में सपा की काट निकालने के लिए बीजेपी ने भी एक नया वोट बैंक जोड़ने की कोशिश की है। माना जाता है बीजेपी को मुस्लिम वोट बहुत ही ज्यादा कम मिलते हैं। पार्टी इसके लिए कभी ज्यादा कोशिश भी करती हुई दिखाई नहीं देती है। हालांकि पार्टी को यह उम्मीद है कि अगर कुछ फीसदी मुस्लिम महिलाएं भी पार्टी के पक्ष में वोट करती है तो ये सपा को सीधा नुकसान देगा और भगवा दल को परंपरागत वोटर्स के अलावा एक नया वर्ग और मिल जाएगा, जो करीबी मुकाबले वाले सीटों पर बड़ा असर डाल सकते हैं। आप देखते रहिए capital TV Uttar Pradesh. नमस्कार।